हेलो एवरीवन, तो ये ancient history oldncert का थर्ड चैप्टर है और ये थर्ड चैप्टर का दूसरा पार्ट है। तो आज हम लोग देखेंगे इसमें लिटरेरी सोर्सेज को। Although the ancient Indian knew writing as early as 2500 BC, means जो हमारे पूर्वज थे, ancient इंडियंस थे, तो वो करीब करीब ये कहा जाता है कि 2500 बीसी के आसपास के लगभग में वो लिखना जान गए थे। आवर मोस्ट ancient मैन्यूस्क्रिप्ट, जो हमारे सबसे पुराना मैन्यूस्क्रिप्ट है वो, लेकिन जो मिला है वो फोर्थ सेंचुरी एडी का है, ठीक है, तो वो फोर्थ सेंचुरी का मिला है, लेकिन माना जाता है कि 2500 बीसी के आसपास जो है हम लिखना सीख गए थे। लेकिन जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिले हैं वो फोर्थ सेंचुरी एडी के आसपास के हैं, जो कि हमें सेंट्रल एशिया में मिलते हैं। और in India they were written on the bark, means जो भी जो पेड़ की छाल होती है या जो पत्ते होते हैं, पाम लीव्स, तो उस पर ये लिखा जाता था इंडिया में। लेकिन जब सेंट्रल एशिया की बात करेंगे तो जहाँ पे प्राकृत लैंग्वेज का यूज़ किया जाता था, ठीक है, तो प्राकृत लैंग्वेज जो ये सेंट्रल एशिया वाले यूज़ करते थे, ये हमारे भारत से ही वहाँ पे स्प्रेड हुआ था, फैला था। Manuscript were also written on sheep leather. उसके अलावा जो ये मैन्यूस्क्रिप्ट से जो ये लेदर जो चमड़े वगैरह होते थे उस पर भी लिखे जाते थे। उसके अलावा जो वुडन टेबल्स, जो लकड़ी के तख्ते होते हैं, उस पर भी लिखे जाते थे। These writings are called inscription. तो इन्हीं राइटिंग्स को हम इंस्क्रिप्शन कहते हैं, but they are as good as manuscript. तो लेकिन जैसे कि मैन्यूस्क्रिप्ट होते हैं हमारे लिए, उसी तरह ये भी इंस्क्रिप्शन भी जो हैं वो यूज़फुल हैं, वो उस टाइम के पीरियड के बारे में, उस टाइम के कल्चर के बारे में, और पॉलिटिकल उसके क्या कंडीशंस थी, और तो उस, उस टाइम का क्या, उस पीरियड का क्या सिचुएशन था, तो वो सब चीज़ों को जान जानने के लिए हमको इंस्क्रिप्शन और मैन्यूस्क्रिप्ट दोनों एक जैसे हेल्प करते हैं। When printing was not known, manuscript were valued immensely. तो जब प्रिंटिंग उस समय नहीं थी तो जो मैन्यूस्क्रिप्ट थी उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा थी। Although old Sanskrit manuscript are found all over the country, तो देखिए संस्कृत में मैन्यूस्क्रिप्ट हमें ऑल ओवर द कंट्री देखने को मिलते हैं चारों तरफ। They mostly belong to South India, तो ज़्यादातर जो मिले हैं मोस्टली वो साउथ इंडिया में मिले हैं, कश्मीर में मिले हैं और नेपाल में मिले हैं। At present inscriptions are most preserved in museums, manuscript and libraries. तो इस टाइम देखा जाएगा तो इंस्क्रिप्शन को जो है म्यूजियम में प्रिजर्व करके रखा गया है और मैन्यूस्क्रिप्ट जो है उनको लाइब्रेरी में प्रिजर्व करके रखा गया है। Most ancient books contain religious themes. अब देखिए ज़्यादातर जो ancient बुक्स थी उसमें आपको रिलीजियस थीम्स है वो देखने को मिलेगा। The religious literature of the Hindu include the Vedas. वैसे हिंदू का जो रिलीजियस लिटरेचर है वो है वेदा, रामायण और महाभारत और पुराण। They throw considerable light on the social and cultural condition of ancient times. तो इन वेद और पुराण और रामायण महाभारत को पढ़ के हमें ये पता चलता है कि उस टाइम की जो सोशल कंडीशन वगैरह हुआ करती थी वो कैसी थी, कल्चरल कंडीशन कैसी थी। But it is difficult to make use of them in the context of time and place. लेकिन ये चीज़ है कि टाइम और प्लेस जो है बताना एक एग्जैक्ट हम उस चीज़ से नहीं बता सकते, लेकिन उस टाइम के जो सोशल कल्चर्स हुआ करते थे तो उन सब चीज़ों के बारे में हम समझ सकते हैं। The Rigveda may be assign to 1500 to 1000 BC. Rigveda कहा जाता है कि 1500 से 1000 बीसी के आसपास का है। But the collection of the Atharvaveda, Yajurveda, the Brahmans, Aranyakas and Upanishad belong to 1000 से 500 बीसी के आसपास। तो यजुर्वेद, उपनिषद वगैरह थे वो हज़ार से 500 बीसी के आसपास माने जाते हैं, लेकिन जो ऋग्वेदा है, जो सबसे पहला वेद है, सबसे पुराना वेद है, उसको 1500 से 1000 के आसपास का माना जाता है। Rigveda mainly contains prayer. Rigveda में जो है प्रेयर वगैरह दिया हुआ है। While the later Vedic text mainly comprise not only prayers but also rituals. तो ऋग्वेदा में जो है केवल प्रेयर्स का जिक्र है, बाद में जो लेटर वैदिक टेक्स्ट है उसमें जो प्रेयर के साथ साथ जो है जो रिचुअल्स है, मीन्स जो भी रीतियाँ थी उस टाइम की, उसके अलावा जो मैजिक वगैरह, मिथोलॉजी वगैरह, जो काला जादू वगैरह, वो सब का भी जिक्र उसमें मिलता है। However the Upanishad contain philosophical speculations. लेकिन उपनिषद में हमें जो है वो उस टाइम की जो फिलोसफी के बारे में जानने को मिलता है। In order to understand the Vedic text, अगर आपको वैदिक टेक्स्ट को समझना है तो it was necessary to learn the Vedanganas और the limb of the Vedas. The supplements of the Veda comprises जैसे कि शिक्षा हो गया, कल्प हो गया, व्याकरण हो गया, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। तो इन सब इन सब चीज़ों को हम जो हम अगर समझेंगे तभी हम वेदास को जो है अच्छे से समझ सकते हैं, वेद को अच्छे से समझ सकते हैं। अगर इनकी जानकारी हमें नहीं है तो हम जो वैदिक जो टेक्स्ट हैं उनको अच्छे से हम नहीं समझ पाएंगे। A good deal of literature grew around each one of these subjects. It was written in the form of precepts in prose. तो जो भी ये सब लिखे हुए थे ये एक तरह से पोएम के फॉर्म में जो है वर्सेस के फॉर्म में लिखे हुए थे, जिनको हम सूत्र भी बोलते हैं। The most famous example of this writing is the grammar of Panini written around four hundred B C. जो सबसे फेमस एग्जाम्पल है इस चीज़ का वो पाणिनि के द्वारा लिखा गया है, करीब करीब चार सौ बीसी के आसपास में ये लिखा गया है। While illustrating the rules of grammar, जिसमें इन्होंने ग्रामर्स के रूल्स को भी दर्शाया है। Panini throws invaluable light on society, economic culture of his times. और इनकी राइटिंग से हमें उस टाइम के सोसाइटी, उस टाइम की क्या इकोनॉमी रही, उस टाइम का कैसा कल्चर था, इन सब चीज़ों के बारे में भी इनकी राइटिंग से हमें जानने को मिलता है। The two epics and the major Purans seems to have been finally compiled by circa A D four hundred. Mean जो ये जो दो एपिक्स थे और जो पुराण वगैरह थे ये करीब करीब ए डी चार सौ के आसपास के बताए जाते हैं। इसमें से Mahabharata attributed to Vyas is older, means जो महाभारत है जो वेद व्यास के द्वारा द्वारा जो लिखा गया वो ये कहा जाता है कि वो इस टाइम का सबसे पुराना है। Originally it consisted of eight eighty eight hundred verses, means करीब करीब अट्ठासी सौ जो है इसमें वर्सेस थे। And was called Jaya, the collection of dealing with victory. ठीक है, तो जिसमें विक्ट्री से संबंधित जो विजय से संबंधित चीज़ें हैं वो महाभारत में दी गई थी। बाद में अट्ठासी सौ इन वर्सेस को बढ़ा करके चौबीस हज़ार कर दिया जाता है। इसको हम भारत बोलते हैं, कुछ इसमें कई कहानियाँ भी जोड़ दी जाती हैं। उसके बाद इसको इसमें कुछ और इंक्रीज़ किया जाता है, उसके बाद ये करीब करीब इसमें एक लाख वर्ष हो जाते हैं, जिसको हम महाभारत भी बोलते हैं या सतत संहिता भी बोलते हैं, जिसमें कृष्ण भगवान ने जो है वो अर्जुन को इसमें उपदेश वगैरह दिया हुआ है, जिसमें महाभारत के युद्ध के बारे में हमें जानने को मिलता है। It contains narrative, descriptive and didactic material. The main narrative which relate to the Kaurava Pandav conflict. तो जो कौरव और पांडव के बीच में जो युद्ध वगैरह हुआ था, तो उन सब चीज़ों के बारे में जानकारी हमें महाभारत से मिलती है। May belong to the later Vedic times. और ये कहा जाता है कि वो जो है, इनका जो कॉन्फ्लिक्ट है वो लेटर वैदिक टाइम का उस टाइम उस पीरियड का ये कॉन्फ्लिक्ट है। The descriptive portion might be used for post Vedic times and the didactic portion generally for most Mauryan, most post Mauryan and Gupta times. तो जो डिस्क्रिप्टिव पोर्शन है इसका ये कहा जाता है कि वो पोस्ट वैदिक टाइम्स का है, और जो डायडेटिक पोर्शन है वो जो है वो पोस्ट मौर्य या गुप्ता के टाइम का रहा होगा। Similarly Ramayana of Valmiki considered of six thousand verses. उसी तरह जो रामायण था वाल्मीकि के द्वारा जो लिखा गया उसमें छः हज़ार वर्सेस थे, जिसको बढ़ा के बारह हज़ार वर्सेस किया गया और बाद में फिर उसको बढ़ा के चौबीस हज़ार वर्सेस कर दिया गया। Although this epic appears to be more unified than the Mahabharata, तो ये कहा जाता है हिस्टोरियंस के द्वारा कि महाभारत से ज़्यादा हमको यूनिफाइड जो है वो रामायण मिलता है। It is also its didactic portion which were added later, बाद में कुछ पोर्शंस में बाद में जोड़े गए। Ramayana composition start in the fifth century B C, तो जो रामायण का जो कंपोजिशन था वो शुरू होता है फिफ्थ सेंचुरी बी सी के आसपास। Since then it pass through as many as five stage, तो ये कहा जाता है कि करीब करीब पाँच पीढ़ियों से होकर ये फाइव स्टेजेस से हो गए गुजरा। And the fifth stage seems to be as late as twelfth century AD, और जो फिफ्थ स्टेज है इसका वो वो बारहवीं शताब्दी के आसपास का है। As a whole the text seem to have been compose later than the Mahabharata, और ये कहा जाता है कि रामायण जो है वो बना है महाभारत के बाद, पहले महाभारत बना उसके बाद बना Ramayana. In post Vedic times we have a large corpus of ritual literature. देखिए पोस्ट वैदिक टाइम में जो है वो हमें कई ऐसे रिचुअल्स लिटरेचर मिलते हैं जिसकी वजह से अपने history को और हम डिग कर सकते हैं। Big public sacrifices mean for princess, जो भी पब्लिक सेक्रीफाइसेस हुआ हुआ करते थे वो जो राजकुमार हुआ करते थे, राजा हुआ करते थे उनके लिए। And men of substance belonging to three higher ones, जो जो थ्री हायर वंस थे, ब्राह्मण थे, क्षत्रिय थे, तो उस उनको ये बिलोंग करते थे। And are laid down in the Srauta Sutras, तो श्रौत सूत्रास में ये दिया गया which provide for several pompous royal coronation ceremonies, जिसमें श्रौत सूत्रास में जो है उसमें कोरोनेशन सेरेमनीज जो होती हैं, जो अंतिम संस्कार के टाइम में जो भी रिचुअल्स किए जाते हैं उसके बारे में उल्लेख मिलता है हमको।
सिमिलरली जो डोमेस्टिक रिचुअल्स थे connected with the birth, naming, sacred thread, investiture, marriage, funeral sector are laid down in the Grihya Sutras. तो गृह सूत्रास में हमको मैरिज से संबंधित चीज़ें, जन्म से संबंधित चीज़ें, नामकरण जो होता है उससे संबंधित चीज़ें, तो ये सब चीज़ें जो है हमको गृह सूत्रास में मिलती हैं। गृह सूत्रा और जो है, सॉरी, सॉरी, गृह सूत्रा और सौर्य सूत्रा जो है बिलोंग करते हैं करीब करीब 600 से 300 बीसी के आसपास के हैं। मेंशन में also be made of Sulba Sutra which prescribe various kind of measurement. अब जब सुल्बा सूत्रा की बात करेंगे तो सुल्बा सूत्रा बात करता है मेजरमेंट की, जो नाप तोल होता है। For the construction of sacrificial altars they marks the beginning of the study of geometry and mathematics. तो सुल्बा सूत्रा बात करता है ज्योमेट्री और मैथमेटिक्स की, कहीं ना कहीं उसका कनेक्शन जुड़ा हुआ है क्योंकि वो बात कर रहा है मेजरमेंट्स की, वो नाप तोल की बात करता है सुल्बा सूत्रा। तो ये कहा जा सकता है कि एक तरह से ये हमारा यहाँ से हमारे जो ज्योमेट्री और मैथमेटिक्स है वो उस टाइम से शुरू होते हैं सुल्बा सूत्रास से। The religious books of Jain and Buddhist refer to the historical persons and incident. तो जो रिलीजियस बुक होता है जैन और बुद्ध का वो रिफर करता है हिस्टोरिकल पर्सन और इंसिडेंट से। The earliest Buddhist text were written in Pali language. जो सबसे पुराने जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट थे जो मिले हैं वो लिखे गए हैं पाली लैंग्वेज में, which was spoken in Magadh और साउथ बिहार, जो कि देखिए बोला जाता था उस टाइम जो है मगध के रीजन में ये चीज़ बोला जाता था साउथ बिहार में। They were finally compiled in the second century B C. इनको जो है कंपाइल किया गया है सेकेंड सेंचुरी बी सी में in Sri Lanka. But the canonical portion reflect the state of affairs in the age of the Buddha in India. लेकिन बाद के जो, बाद के जो पोर्शंस हैं उसमें हमको बुद्धा के जीवनी के बारे में मिल, देखने को मिलता है, जब बुद्धा जो अपना टाइम इंडिया में स्पेंड किया उसके बारे में देखने को मिलता है इसमें। They tell us not only about the life of Buddha but about some of his royal contemporaries who ruled over Magadh. तो बुद्धा के जो फॉलोअर्स थे, बुद्धा के लाइफ के बारे में तो जानने को मिलता ही है, उसके अलावा जो उनके फॉलोअर्स थे, जो उनके कंटेम्प्रेरीज थे, जिसने मगध, नॉर्थ बिहार और ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में राज किया, तो उनके कंटेम्प्रेरीज के बारे में भी जानकारी जो है हमें बुद्धिस्ट टेक्स्ट से मिलती है। The most important and interesting portion of the non canonical literature is provided by the stories of the previous birth of the Gautam Buddha. कुछ जो है हमको इम्पोर्टेंट चीज़ें, इंटरेस्टिंग चीज़ें जानने को मिलती हैं। ये कहा जाता है कि गौतम बुद्धा का जो प्रीवियस बर्थ हुआ था, मीन अपना बुद्ध का अवतार लेने से पहले, बुद्ध का जन्म लेने से पहले 550 बर्थ वो ले चुके थे। It was believed that before he was finally born as Gautam, the Buddha passed through more than 550 births. Means ये कहने का मतलब है कि 550 बर्थ वो पहले ही ले चुके थे, उसके बाद उन्होंने बुद्धा का अवतार लिया। In many cases in the form of animals. ठीक है, तो ये कहा जाता है कि एनिमल्स के रूप में ही वो अवतार लिए हैं अपना जो 550 बर्थ लिए हैं। और जो भी बर्थ स्टोरी है उसको हम जटाका के नाम से बोलते हैं। ठीक है, each birth story is called Jataka which is a folk tale, जो कि एक फॉक टेल है।
The Jataka throw invaluable light on socio and economic condition ranging from the fifth to second century BC. तो इन जटाकास, इन कहानियों के बारे जब हम इनके बारे में पढ़ते हैं तो हमें ये जानने को मिलता है कि उस समय पाँचवीं और दूसरी शताब्दी के बीच में जो है क्या कंडीशंस थी सोशल और क्या इकोनॉमिक कंडीशंस थी, ये सब जानने को जटाका जटाका पढ़ के हमें उन कहानियों से ही जिसे हम समझ सकते हैं। They also make incidental references to the political event in the age of the Buddha. उसके अलावा उस समय के जो पॉलिटिकल जो इवेंट्स वगैरह हुआ करते थे तो हम ये जटाका जो पढ़ के उस समय के पॉलिटिकल इवेंट्स के बारे में भी कुछ जान सकते हैं। जब Jain text were written in Prakrit, देखिए जो जैन टेक्स्ट था वो लिखा गया था प्राकृत में, and were finally compiled in the six century AD, और उसको कंपाइल किया गया था छठवीं शताब्दी के आसपास। In Vallabhi Gujarat. They however contains many passages, तो इसमें कई पैसेज थे which help us to reconstruct the political history of eastern UP. तो उन पैसेजेस के आधार पे हमने पॉलिटिकल history कंस्ट्रक्ट की जो पूर्वी उत्तर प्रदेश है, बिहार है, in the age of Mahavira. तो महावीरा के टाइम में इनके टेक्स्ट को पढ़ करके उस टाइम के जो उत्तर प्रदेश और बिहार का जो पूर्वी रीजन था तो उसके पॉलिटिकल history के बारे में हमें जानने को मिला। The Jain text refer repeatedly for trade and traders. देखिए जैन टेक्स्ट जो है वो ज़्यादातर जो है ट्रेड और ट्रेडर्स की भी बात करते हैं, जो व्यापारी वगैरह होते हैं उनकी। We also have a large body of secular literature, और कुछ ऐसे भी लिटरेचर्स मिले हैं जो सेकुलर इन नेचर हैं, मीन्स वो किसी धर्म से जो है वो ताल्लुकात नहीं रखते। To this class belong to the law books called Dharmasutra और स्मृतिज, जिनको हम धर्मसूत्र, देखिए ऐसे कुछ लॉ बुक्स भी मिले हैं जिनको हम धर्मसूत्र बोलते हैं, and Smritis which together with the commentaries are called Dharma Shastras. तो धर्मसूत्र जो मिले हैं जिसको लॉ बुक भी बोलते हैं, और जो स्मृति मिली है इनको साथ में हम धर्मशास्त्र बोलते हैं। देखिए धर्मसूत्र कंपाइल किया गया था 500 से 200 बीसी के आसपास में, और and the principal Smriti were codified in the first six centuries of the Christian era. तो क्रिश्चियन एरा के शुरुआत में जो है जो स्मृति है उसको कंपाइल किया गया था, और स्मृति और धर्मसूत्र को साथ में हम धर्मशास्त्र बोलते हैं। They lay down the duties of different varna. तो इनके इनमें लिखा हुआ है कि इस वर्ण के लोग क्या करेंगे, इस वर्ण के लोग क्या करेंगे, इसमें ड्यूटीज़ दी गई हैं। As well as for kings and their officials, जो किंग्स होंगे उनका कर्तव्य क्या होगा, जो उनके ऑफिशियल मेंबर होंगे उनका कर्तव्य क्या होगा। They provide the rule of marriage together with the law according to which property is to be held, sold and inherited. उसके अलावा ये जो शादी विवाह के जो नियम होते हैं उस रूल्स की ये बात करते हैं, और कैसे एक प्रॉपर्टी को हेल्ड किया जाएगा, कैसे एक प्रॉपर्टी को बेचा जाएगा, खरीदा जाएगा, कैसे एक प्रॉपर्टी पीढ़ी दर पीढ़ी जो है ट्रांसफ़र होती रहेगी। तो इन सब चीज़ों के बारे में हमें इसमें जानने को मिलता है।
They also prescribe punishment for person guilty of theft, assault, murder, adultery. उसके अलावा देखिए इसमें पनिशमेंट भी दिए गए, क्या क्या सजाएँ दी जाएंगी जो पर्सन चोरी कर रहा है, किसी को असॉल्ट कर रहा है या मर्डर हत्या वगैरह कर रहा है, तो इन जो भी ऐसे अपराध कर रहा है उनको क्या सज़ा दी, दी जानी चाहिए, इसी हमको देखने को मिलता है इन किताबों में। An important law book is Arthashastra of Kautilya. अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट लॉ जो बुक है वो अर्थशास्त्र है, जो कि लिखी गई है कौटिल्य के द्वारा, ठीक है, जिसको हम चाणक्य भी बोलते हैं। The text is divided into fifteen books. अब देखिए इस टेक्स्ट को पंद्रह किताबों में विभाजित किया गया है। इसमें से जो सेकंड बुक है और जो थर्ड बुक है may be regarded as of an earlier date. तो जो सेकंड और थर्ड बुक है वो पुरानी है। They seems to have been the work of different hands. और इन बुक से ये पता चलता है कि इसको अलग अलग लोगों को द्वारा जो है लिखा गया था, क्योंकि राइटिंग वगैरह का डिफरेंस है उस चीज़ की वजह से। The text was put in its final form in the beginning of Christian era. अब देखिए जो इन किताब को फाइनल टचअप दिया गया जो क्रिश्चियन एरा की शुरुआत में, but its earlier portions reflect the state of society. जो उसके शुरू के पोर्शंस है वो हमें उस समय के जो सोसाइटी थी उसके बारे में, उस समय का जो समाज था उसके उसके कंडीशंस के बारे में बताते हैं, उस टाइम के इकोनॉमी के बारे में बताते हैं कि मौर्य के टाइम में कैसे क्या कंडीशंस हुआ करते थे। It provides rich material for the study of ancient Indian polity and economy. और ये हमें एक अच्छा मटेरियल प्रोवाइड करते हैं जिसे हम इंडिया के पॉलिटी, जो ancient इंडिया की पॉलिटी थी उस टाइम और जो ancient इंडिया की जो इकोनॉमी थी उसके बारे में हम स्टडी कर सकते हैं। We also possess the works of Bhasa, Shudra, Kalidas और बाणभट्ट। उसके अलावा जो भास है या शूद्रक हैं, कालिदास हैं, बाणभट्ट हैं, तो इनकी भी किताबों के द्वारा हम जो है ancient history की स्टडी करते हैं। Apart from the literary value they mirror the conditions of the times to which the writers belong. तो लिटरेरी वैल्यू के अलावा जो है वो अपने जिस टाइम जिस पीरियड के वो थे उसके बारे में भी, अपने उस टाइम के कंडीशंस के बारे में भी इनके राइटर्स से हमें पता चलता है कि उस टाइम टाइम पीरियड का जो है वो एक सीन क्रिएट करते थे, तब वो किताबों को मीन्स लिखते थे। तो उनके लेखन शैली से जो वो लिखे हैं उसके उस टाइम से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, मीन्स पढ़ करके समझ सकते हैं कि उस टाइम में क्या कंडीशन थी। The work of Kalidas comprise Kavya and drama. देखिए कालिदास के वर्क की बात करें तो उसमें काव्य लिखे हैं, ड्रामा वगैरह लिखे हैं। The most famous of which is Abhijnana Shakuntalam, जिसमें सबसे फेमस जो है वो अभिज्ञान शकुंतलम है। Beside being great creative composition they provide us with glimpse of the social and cultural life. उसके अलावा हमें उनके राइटिंग से सोशल और कल्चरल लाइफ जो है उस टाइम के उसके बारे में पता चलता है। नॉर्थन और central India in the age of Gupta, Gupta के बारे में जो गुप्ता पीरियड में जो नॉर्दर्न इंडिया में और सेंट्रल इंडिया में जो मध्य भारत है और जो उत्तरी भारत का जो क्षेत्र है उस समय वहाँ पे क्या सोशल कंडीशंस थी, क्या कल्चरल कंडीशंस थी, तो ये सब जो है हमें कालिदास के जो काव्य अभि अभिज्ञान शाकुंतलम है इससे हमें पता चलता है।
In addition to Sanskrit source we have some of the earliest Tamil text found in the corpus of Sangam literature. अब देखिए संस्कृत सोर्स के अलावा हम बात करें तो उसके अलावा हमें संगम लिटरेचर भी मिला है। संगम देखिए जब कई राइटर्स आके एक साथ मिलते थे तो उसी को संगम बोलते थे। This was produce over a period of three to four centuries by poets who assembled in colleges patronise by chiefs and kings. तो जो कवि वगैरह हैं वो कई कवि आके एक साथ मिलते थे, इकट्ठा होकर उनकी एक तरह से बैठक होती थी, तो वहाँ पे जो है यही वहाँ पे ये लिटरेचर कंपोज किया गया, इसको नाम दिया गया संगम लिटरेचर। ठीक है, तो एक तरह से सभी जो भी कवि थे उनके अलग अलग पोएम्स को कंपाइल करके संगम लिटरेचर नाम दे दिया गया है। Such colleges were called Sangam. तो इन्हीं कॉलेजेस को जहाँ वो मिलते थे उसी कॉलेज को संगम कहा गया। And the literature produced in their assemblies known as Sangam literature. और उसी से जो लिटरेचर प्रोड्यूस हुआ उसी को संगम लिटरेचर नाम दिया गया। The compilation of the corpus is attributed to the first four Christian centuries. तो ये कहा जाता है कि वो, वो जो है करीब करीब चौथी शताब्दी की शुरुआत का ही है। Although final compilations may have been compiled by the six century. तो शुरू देखिए जो शुरू का जो कंपाइलेशन है पोएम वगैरह का वो चौथी शताब्दी के शुरुआत का है, और जो फाइनल कंपाइलेशन है वो जो है वो छठवीं शताब्दी की जब पूरी हो रही थी उस टाइम का है। The Sangam literature comprise about thirty thousand line of poetry. तो करीब करीब इसमें तीस हज़ार लाइन्स मिलती हैं हमें पोएट्री की, which are arrange in eight anthologies called Ettutokkal. तो ये एट एंथोलॉजीज में अरेंज्ड है जिनको हम एटुटोक्कल भी बोलते हैं। The poems are collected in group of hundred such as Purananuru, four hundred of the exteriors and others. और ये जो पोएम्स हैं ये ग्रुप ऑफ हंड्रेड्स में इनका कलेक्शन है, जैसे कि पुरानुरु है जिसको हम four hundred of the exterior बोलते हैं। There are two main groups, Pattinakil और कन्नानक्कू एंड पट्टापट्टू। तो यहाँ टू मेन ग्रुप्स हैं, पाटिनेकिल, कन्नानक्कू, द एटीन लवर कलेक्शन, ठीक है, एटीन लवर कलेक्शन को बोलते हैं, और द टेन सॉन्ग के कलेक्शन को हम पट्टू पट्टू बोलते हैं। The former is generally assume to be older than the latter, ठीक है, and the hence considered to be much of historical importance. तो जो पट्टा पट्टू है वो ये बोला जाता है कि ये ज़्यादा पुराना है ये एट जो एटीन लोअर कलेक्शन है उससे, इसीलिए उसके उसकी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस जो है वो ज़्यादा है। Sangam text have several layers. Sangam text के जो है कई लेयर में है, but at present they can not be establish on the basis of style and content. As soon later these layers can be detected on the basis of stages in social evolution. जैसे सोशल एवोल्यूशन होगा हम इसके और लेयर्स को डिटेक्ट कर सकते हैं बाद में धीरे से, और आगे जब चीज़ें हम समझने लगेंगे तो उस चीज़ों को और अच्छे से समझ सकते हैं, तो और चीज़ें उसमें से हम लेयर बाय लेयर जो है वो डिग होता जाएगा और इतिहास जो है और अच्छे से ऊपर आता जाएगा। The Sangam text are different from the Vedic. देखिए संगम टेक्स्ट जो है वैदिक वैदिक टेक्स्ट से अलग है, पार्टिकुलरली द ऋग्वैदिक टेक्स्ट, खासकर जो है ऋग्वैदिक टेक्स्ट से तो बहुत अलग है। They do not constitute religious literature, क्योंकि संगम टेक्स्ट जो है वो रिलीजियस लिटरेचर नहीं है। The short and long poems are compose by numerous poets. तो चाहे वो छोटी पोएम हो चाहे वो बड़ी पोएम्स हो, वो कई पोएट्स के द्वारा मिलकर कंपोज की गई थी। अलग अलग पोएट्स अपने अलग अलग पोएम्स लेके आते थे।
In praise of numerous heroes and heroines, और उन, उसमें जो है अलग अलग टाइप के हीरो हीरोइन रहा करते थे। तो हो सकता है वो चीज़ सच भी रहा हो सकता है वो चीज़ झूठ भी रहा हो, कुछ कहा नहीं सकता। तो संगम लिटरेचर समझ सकते हैं नॉर्मली कि एक संगम मीन्स जैसे संगम होता था, जो अलग अलग जगह से जो कवि हैं वो आते थे, एक साथ मिलते थे, अपना अपना पोएम सुनाते थे, तो वही सब जो लिटरेचर मिला हुआ है उसी को नाम दिया गया संगम लिटरेचर। इसीलिए जो संगम लिटरेचर के में जो भी टेक्स्ट हमें मिले हैं वो सेकुलर इन नेचर हैं, वो किसी धर्म से नहीं है, ठीक है, उनका कोई धर्म नहीं है। They are not primitive songs but they show a high quality of literature, ठीक है। ऐसा कोई नहीं कि वो कोई प्रिमिटिव सॉन्ग गाने वगैरह हैं, लेकिन एक high quality of literature show करते हैं जो कि बहुत कुछ हमें जानकारी देते हैं उस टाइम के बारे में। Many poems mention a warrior or a chief or a king by name and describes his military exploits in detail. या कुछ पोएम्स ऐसी हैं जो उस टाइम के राजाओं के बारे में, उनकी मिलिट्री के बारे में हमें डिटेल में जानकारी देती हैं। या जो गिफ्ट दिया जाता था, मीन्स जो भी वॉरियर वगैरह को गिफ्ट दिया जाता था, उस चीज़ों के बारे में जानकारी मिलता है। This poems may have been recited in the courts, और ये भी कहा जाता है कि उस टाइम के जो कोर्ट वगैरह में है, ये हो, हो सकता है ये पोएम जो है कोर्ट वगैरह में कहा भी गया हो। They are compared with the heroic poetry of the Homeric age for their represent the heroic age of warriors and battle. तो कुछ पोएट्री में हमें वॉरियर, वॉरियर जो हैं, योद्धा वगैरह, उनके बारे में जानने को मिलता है, कुछ युद्ध वगैरह के बारे में जानने को मिलता है। It is difficult to use this text for historical purposes. अब देखिए, लेकिन पोएम तो पोएम होता है, हो सकता है इमेजिनरी भी हो सकता है वो चीज़, तो इसीलिए हम उसको हिस्टोरिकल पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं कर सकते, वो चीज़ डिफिकल्ट होगा। Perhaps the proper names, title, dynasty, territories, wars etcetera mention in the poem are partially real. तो कुछ कुछ चीज़ें जो मेंशन की गई हैं, जैसे कोई कोई नाम मेंशन किया गया है, कोई टाइटल दिया गया है, कुछ टेरिटरीज के बारे में बताई गई हैं, वॉर के बारे में बताया गया है, तो कुछ कुछ चीज़ें जो हैं उसमें कुछ कुछ सही भी हैं। Some of the Chera kings mentioned in the Sangam text also appear as donors in inscription of the first and second century. तो हमें संगम लिटरेचर में चेरा किंग्स के बारे में भी जो है उल्लेख मिलता है। ये कहा जाता है कि चेरा किंग्स के द्वारा भी जो है उसमें कुछ पोएम जो है एक तरह से दान में दिया गया था सेकेंड सेंचुरी एडी के आसपास में। The Sangam text refers to many settlement including Kaveripatnam. तो उसके अलावा देखिए कई जगह हमें संगम टेक्स्ट मिले, जैसे कावेरीपट्टनम में, whose flourishing existence is now attested archaeologically. They also speak of the Yavanas coming in their own vessel, purchasing pepper with gold and supplying wine and women slave to the natives. उसके अलावा हमें कि वाइन की सप्लाई के बारे में, उस वाइन की सप्लाई वगैरह होती थी, वुमेन स्लेव की सप्लाई होती थी, दूसरे यहाँ से वहाँ सप्लाई वगैरह, ट्रेड वगैरह के बारे में पता चला। This trade is not only from Latin and Greek writing but also for an archaeological record.
तो देखिए ये जो ट्रेड है इसके बारे में हमको जानकारी जो है लैटिन और ग्रीक के अलावा जो है जो भी हमारे आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड है उससे उससे जान, जानकारी हमें मिली है। The Sangam literature is very major source of information for the social economical and political life. Sangam literature जो है वो मेजर सोर्स है जो हमारे ancient history के सोशल इकोनॉमिकल और जो पॉलिटिकल लाइफ था उसका एक मेजर सोर्स है। The people living in deltaic Tamil Nadu in the early Christian centuries, खासकर जो लोग जो तमिलनाडु के रीजन्स में रह रहे हैं उनके बारे में वो अच्छी जानकारी देता है। What it says about trade and commerce is attested by the foreign accounts and archaeological find. तो जो भी ये कहता है ट्रेड और कॉमर्स के बारे में उसको एक, एक बार उसको अटेस्ट किया गया है, जो भी फॉरेन अकाउंट्स हैं और जो आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स हैं तो उसके द्वारा अटेस्ट करके ही वो हमारी history को कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो जो, जो भी फॉरेन अकाउंट्स हैं वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो thank you, thanks for watching.